तो दोस्तों इस remedy को प्रिपेर करने के लिए आपको यहाँ पे लोहे का पैन लेना है और लोहे के पैन में ही इस remedy को प्रिपेर करिएगा यहाँ पर आपको लेना है मैंने यह कद्दुकस किया हुआ है वीटरूट है वीटरूट का आपको इस तरह से कद्दुकस किया हुआ गुष्टरूट ले लेना है अगर आप अपने बालों को dares देना चाहते हैं वो भी black में तो आप इस जोड़ी को जरूर यूज करिए तो एक चमच मेने यहां पर कदूकस किया हुआ बीट रूट लिया है जिसे कि हम इस लोहे के पैन में अड़ कर देंगे दोस्तों और इसका जूस अगर आप चाहें तो रस भी अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं अलग से इसमें आप अल बालों के लिए बालों की ग्रोथ के लिए काफी ज़दा बेस्ट होते हैं अगर आपके बाल देखें टूट रहे हैं जहड़ रहे हैं किसी भी कारण से तो बीट रूट का जूस जो होता है दोस्तों सिंपली आप इसे लगाएंगे तो भी बहुत ज़दा इफेक्टिव है और सफेद बालों के लिए 100% नाचुल यह रेमेडी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं जिसका यूज करके आप अपने बालों को काला भी कर सकते हैं तो यह रेमेडी आपको बिल्कुल इसी तरह से प्रिपेर करना है ठीक है तो हमने यहां पर बीट रूट ले लेना है तो दो बड़े कप मैंने यहां पर चोटे चोटे मिन्स यहां पर मैंने पानी ले लिया है इतना पानी लेना है कि आपका एक कप पानी जो है वो आधे कप में टन हो जाए मिन्स आपको उतना यह रेमेडी प्रिपेर करने के लिए लगेगी ठीक है और उसी के साथ म अगेन इसे कद्दू कस करके रखा हुआ है तो एक बड़े आमला मैंने यहाँ पर लिया है और इसका देखिए सेवन भी करिया आमला का आखे भी अच्छी रहती हैं आपके बाल भी अच्छी रहते हैं अगर बालों को काला बनाना चाहते हैं तो आमला आप ज़रूर इसमें आड़ करें तो एक बड़े चमच के तक्रिवन में यहाँ पर यह जो कद्दू कस किया हुआ आमला है इसे में ले रही हूँ और इसे इसी तरह से हमें आड़ कर देना है दोस्तों वाइटमीन सी एंटी आक्सिडन से भरपूर होता है आमला इसलिए यह हमारे बालों को गणा कर सकते हैं इसी के साथ में मैं इसमें आड़ करने वाली हूँ कॉफी जी हां दोस्तों कॉफी से तो और भी अच्छा आपको कलर देखने के लिए मिलेगा तो यहाँ पर आप 2 रुपे की कॉफी लेकर के आईए और इसी कॉफी को आपको जो दो रुपे की कॉफी है इतनी कॉफी आपके लिए सफिशेंट होती है तो इतना कॉफी आपको इसमें डाल देना है दोस्तों अगर बालों को कलर देना चाहते हैं तो यह रेमेडी ऐसे ही आपको प्रिपेर कर लेना है ठीक है और इसी के साथ में हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं आप इसमें चाहे तो यहाँ पर में कुछ बूंदें जैसे की आधे या एक चमच के तक्रीबन आप नारियल का तेरीस में आड़ कर दीजिए अब आपको सिंपली क्या करना है गैस के फ्लेम को अन करना है और इससे अच्छी तरह से बॉइल करना है और इसका पानी आधा रह जाए फिर हम इसे स्टेन आउट करेंगे और बाकी जो इंग्रेडेंस में आड़ करने वाली हूँ उसे ध्यान से देखिएगा उसे बिलकुल इसी तरह से बनाएए ताकि सर्द्यों के मौसा में जो आपके बालों को कलर चाहिए पका कलर चाहिए यह आपको मिल जाए फ्रेंड्स आप देख सकते हो यह कितनी अच्छी तरह से बॉइल हो रहा है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से तो हमें यह कलर की ही जरुवत है जो की हम प्रिपेर करने वाले हैं हमारे नाच्रल से डाय को हम यहाँ पर लेने वाले हैं शिकाकाई पाउडर एक बाउल ले लीजिए और उसके अंदर आपको लेना है शिकाकाई पाउडर तो यहाँ पर आपको दो से तीन बड़े चमच के तक्रीबन शिकाकाई पाउडर ले लेना है दोस्तों आप सभी जानते हैं शिकाकाई बहुत स्क्याल्प केला pontoon और केल्ट को दूर करने के लिए तो घंस के लिए ओर इसके साथ में आपकी साफ्वी लेना है तो शिकाकाई पाउडर के साथ में आपको यहां पर कुछ इंडिगो पाउडर इस तरह से देखने के लिए मिलेगा जो ग्रीन कलर की लीफ्स टाइप होती है यह उसी का पाउडर है तो बहुत सारे लोग कंफ्यूस हो जाते तो मैं आप लोगों को यह बता देती हू बालों की डैंडरफ को दूरूर करते हैं और प्रिवेंट करते हैं आपके प्रिमेचर ग्रेंग हैर को अगर बाल सफेद हो चुके हैं तो इंडिगो का आप यूज इस तरह से जरूर करिए ठीक है दोनों पाउडर को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है सिंपली आपको इसके अंदर इसमें मिक्स कर देना है यह देखिए मिला देना है और इसका कलर देखिए कितना प्यारा है वैसे ही आपके बालों को भी यह नाच्रली ब्लाक करेगा यह देखिए आपको इसे फेकना नहीं आप इसे फिल से इनो अच्छी तरह से पेस्ट बना करके अ आपको इस तरह से धीरे-धीरे से मिक्स करना है और एक घंटे अपने बालों पर इस रेमेडी को लगा करके छोड़ देना है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कितना प्यारा सा स्मूथ आपका यह जो रेमेडी है यह बन करके रेडी हो जाएगा जो कि इंडिगो और सिर्फ और सी शिकाकाई के साथ में है और जो हमने यहां पर बीट टूट और यहां पर आमला का मिक्शर एड़ किया है तो यह इस तर पर्सन रिजल्ट आप अपने बालों को नाच्रल तरीके से इस तरह से डाय प्रिपेर करके अपने बालों को काला कर सकते हैं तो दोस्तों कैसी लगी DIY आ होम रेमेडी आप लोग जरूर करके बताएगा इसका अपने बालों पर जरूर लगाए जिससे आपके बाल टूटें जड़ेंगे नहीं जड़ेंगे नहीं और हमेशा काले ही बने रहेंगे यह देखे कुछ इस तरह से यह जो नाच्रल रेमेडी है इस तरह से आप इसे घर पे बना सकते हो कुछ ही इंग्रिडियन्स को यूज करके चलिए फ्रेंस इसका यूज जरूर करिएगा एक घंटे बालों पर लगा करके छोड़ दीजिए और बालों को शांपू आप कर सबते हो सेम डे मिलदी मैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक के रिए बाए बाए हैवे नाइस डे हैवे ग्रेट डे